जय हिंद, नमस्कार। आप देख रहे हैं Education चैनल और आज हम बात करेंगे ब्लैक बॉक्स के बारे में। क्या होता है ब्लैक बॉक्स और कहाँ होता है ये इस्तेमाल? कलर होता है इसका ऑरेंज, फिर भी क्यों कहते हैं ब्लैक बॉक्स और क्यों ये अब फिर से चर्चा में है? इन सभी टॉपिक, सभी विषयों पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले समझते हैं क्यों है ब्लैक बॉक्स एक बार फिर से चर्चा में। दोस्तों, आपको ध्यान होगा अगस्त सात को एयर इंडिया एक्सप्रेस का एक विमान जो दुबई से कोझिकोड आ रहा था, वो कोझिकोड इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। इतना भया, भयानक ये मंजर था, इतना भयानक ये Airplane Crash था कि इसमें 18 लोगों की मृत्यु हो गई थी, जिसमें कि पायलट और को पायलट दोनों थे। इस Airplane Crash की जब इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई तो इनिशियल इन्वेस्टिगेशन में जो एविएशन एक्सपर्ट है उन्होंने बताया कि जो कोझिकोड इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो एक टेबल टॉप रनवे है, टेबल टॉप एयरपोर्ट है। क्या होता है टेबल टॉप एयरपोर्ट, इस पे हमने एक डिटेल वीडियो भी बनाया है इस चैनल पे, जिसे आप जाके देख सकते हैं। ये इनिशियल एनालिसिस था जो एविएशन एक्सपर्ट्स थे, लेकिन जो एयर इंडिया है उन्होंने कहा है कि जब तक ब्लैक बॉक्स का डिटेल एनालिसिस नहीं किया जा, किया जाता तब तक यह बताना मुश्किल है कि क्या कारण रहे इस Airplane Crash के। क्या होता है ब्लैक बॉक्स में, आइए समझते हैं। साथियों, ब्लैक बॉक्स का एक्चुअल नेम होता है इलेक्ट्रॉनिक फ्लाइट flight recorder. एक flight recorder एक इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्डिंग डिवाइस होता है जिसमें फ्लाइट से संबंधित जो उसकी स्पीड है, एक्सीलरेशन है, उसकी एल्टीट्यूड है, इन सभी चीजों को रिकॉर्ड किया जाता है। ये ऑरेंज कलर का होता है जिसको कि रिकवरी, एक्सीडेंट के बाद में रिकवर करने में आसानी हो। साथियों, आप ये तस्वीर देख सकते हैं, ये एक flight recorder है और ये ऑरेंज कलर का है। दो तरीके के flight recorder होते हैं, एक होता है फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर और एक होता है कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर। क्या होता है flight रिकॉर्डर और क्या होता है कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर, आइए समझते हैं। साथियों, फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्डर है जो कि फ्लाइट के से रिलेटेड जो पैरामीटर्स होते हैं, पैरामीटर्स में क्या फ्लाइट की स्पीड है, क्या उसकी एक्सीलरेशन है, जमीन से कितनी दूरी पे है, जो फ्यूल है उसके फ्लो की क्या कंडीशन है, इन सभी चीजों को जो फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर है वो रिकॉर्ड करता है। और दूसरा होता है कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर, जो कॉकपिट में जो भी साउंड्स रहते हैं, जो भी आवाज हो, वो सभी चीजों को रिकॉर्ड करता है। इस आवाज में जो पायलट के बीच में बातचीत हो रही है वो भी रिकॉर्ड होता है। पायलट के द्वारा जो ट्रैफिक कंट्रोलर है उनसे जो बातचीत की जाती है उसको भी रिकॉर्ड ये कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर करता है।
साथियों, मैं ये भी बता दूँ, हर कमर्शियल फ्लाइट में ये फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर का होना कंपलसरी है, जिससे कि फ्लाइट के बारे में जो अहम जानकारी है उन सभी को रिकॉर्ड किया जा सके। साथियों, आप ये देख सकते हैं, ये एक flight recorder है। इसमें आप देखेंगे, आपको मैं डिटेल डिटेल दिखा दूँ। देखिए, ये कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर है, जो कि जो भी बातचीत होती है पायलट्स के बीच में कॉकपिट के अंदर, और जो भी बातचीत पायलट्स के द्वारा जो ट्रैफिक कंट्रोलर है उनसे जो की जाती है, वो सभी बातें इस कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर में स्टोर हो जाती है। उसी तरीके से साथियों, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर है। फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर में जो भी जो फ्लाइट की स्पीड होगी, एक्सीलरेशन होगी, क्या उसकी हाइट है, इन सभी चीज़ों के को स्टोर कर लिया जाता है। साथियों, इसमें जो कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर है, ये दो घंटे की रिकॉर्डिंग वो स्टोर करता है। हालाँकि इसकी कैपेसिटी 25 घंटे तक की भी हो सकती है, लेकिन ये दो घंटे की वॉइस रिकॉर्डिंग करता है। शुरू में सिर्फ आधे घंटे की वॉइस रिकॉर्डिंग होती थी, लेकिन कुछ एक्सीडेंट्स के बाद जो Airplane Crash थे उनके बाद ये पाया गया कि आधे घंटे की बातचीत से जो कंप्लीट एनालिसिस है जो बातचीत का, वो लगा पाना मुश्किल था। उसके बाद ये जो वॉइस रिकॉर्डिंग है दो घंटे की रखी जानी पड़ी। इसके बाद ये भी इसकी क्वालिटी है ये flight recorder की कि ये वर्चुअली इनडिस्ट्रक्टिबल है। क्यों होता है ये वर्चुअली इनडिस्ट्रक्टिबल? साथियों, ये टाइटेनियम और स्टेनलेस स्टील जैसे एलिमेंट से बना होता है और 1000 डिग्री सेल्सियस जितने तापमान को भी ये बर्दाश्त कर सकता है, और इस पे 3400 जी जितना फोर्स भी लगाया जाए उसके बाद भी इसको तोड़ना मुश्किल होता है। और ये इसीलिए किया जाता है ताकि Airplane Crash कितना भी भयावह हो उसके बावजूद भी, अगर पूरा आग भी लग जाए उसके बावजूद भी जो flight recorder है ये बच जाए, इसीलिए इसको बिल्कुल वर्चुअली इनडिस्ट्रक्टिबल बनाया जाता है। साथियों, कई बार एयरप्लेन जो होता है वो पानी के अंदर भी क्रैश हो जाता है। सो ऐसे कंडीशन में जब अंडर वाटर क्रैश होता है, ऐसे कंडीशन में फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर को ढूंढा जा सके, इसके लिए जो ये flight recorder है उसमें अंडर वाटर लोकेटर बीकन लगे रहते हैं। कैसे ये काम करता है? ये ऐसे काम करता है कि ये अल्ट्रासाउंड जो पल्स है वो भेजता रहता है और उसकी मदद से जो सिग्नल्स आते हैं उसकी मदद से फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर की जो एग्जैक्ट कंडीशन है पानी के अंदर, एग्जैक्ट जो लोकेशन है उसको आइडेंटिफाई किया जा सकता है। चार से लेके छह किलोमीटर की गहराई पानी के अंदर, इस गहराई तक इसको लोकेट किया जा सकता है और एक महीने तक ये जो सिग्नल है ये भेजता, भेजा, भेज सकता है। इसका मतलब अगर पानी के अंदर भी क्रैश होता है सो एक महीने तक, एक महीने के अंदर इस flight recorder को वो ढूंढा जा सकता है, बरामद किया जा सकता है। साथियों, आप ये देख सकते हैं, इसमें अगर आप देखेंगे सो ये अंडर वाटर बीकन लगा हुआ है, ये कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर है, ये फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर है और ये कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर है, जहां पे अंडर वाटर बीकन ये लगा हुआ है। इस under water beacon locator beacon की मदद से जो ये सिग्नल भेजता है, उस सिग्नल की वजह से एयरप्लेन अगर पानी में भी क्रैश होए तो आप लोकेट कर सकते हैं। किस साइड में होता है ये जो कॉकपिट रिकॉर्डर है, कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर और फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर, ये आप देख सकते हैं एक फ्लाइट है, इस फ्लाइट के आखिरी में यानी कि टेल के साइड में होता है। और उससे उसका रीजन ये हो सकता है, होता है कि जब फ्लाइट क्रैश करता है सो आगे की तरफ से जब भी ये क्रैश करेगा सो पीछे के साइड में होने की वजह से इसके बचने की भी चांसेस रहती है और कम डैमेज होने के चांसेस रहते हैं। इसीलिए इसको हरदम फ्लाइट के टेल साइड यानी पीछे के साइड में रखा जाता है। साथियों, क्यों इसको, इसको ऑरेंज कलर का बनाते हैं? इसका कारण यह है कि इंटरनेशनल ऑरेंज एक ऐसा कलर है जो कि एरो, एरोस्पेस इंडस्ट्री में इस्तेमाल होता है और ये सराउंडिंग में इजीली आइडेंटिफाई कर लेने वाला कलर होता है। जब भी कभी Airplane Crash हो तो जंगल में या फिर किसी भी तरीके के कंडीशन में, चूंकि इसका कलर ऑरेंज होता है तो इसको इजीली आइडेंटिफाई किया जा सके, इसको ढूंढा जा सके, जिससे कि डेटा एनालिसिस हो पाए, इसीलिए इसको ऑरेंज कलर का बनाते हैं। फिर आपके मन में सवाल होगा, जब ये ऑरेंज कलर का है तो इसे ब्लैक बॉक्स क्यों कहते हैं? तो आइए देखते हैं इसका क्या है कारण। साथियों, ब्लैक बॉक्स बोले जाने के पीछे दो थ्योरी है। पहली थ्योरी ये कहती है कि जो इनिशियल डिजाइन था वो या तो ब्लैक कलर का था या फिर वो इतना कॉम्पैक्ट था कि अंदर सब कुछ डार्क हुआ करता था, ब्लैक हुआ करता था, इसीलिए ये नाम ब्लैक बॉक्स पड़ा। दूसरा, जब भी Airplane Crash हादसे हुए तो उन हादसों में आग लगने की वजह से जो पूरी तरीके से धुआं, काला धुआं और काले पार्टिकल्स जो जम जाते हैं, उस ब्लैक कलर की वजह से इसका नाम ब्लैक बॉक्स पड़ा। सो ये दो थ्योरी है जो इसके ब्लैक बॉक्स के नामकरण के पीछे दी जाती है। साथियों, जो हमारा ये ब्लैक बॉक्स है ये काफी यूजफुल है, लेकिन इसमें फ्यूचर इसका क्या है, क्या गुंजाइश है, किस तरीके से काम करेगा ये फ्यूचर में, तो इसमें एक बहुत बड़ा सुझाव जो है वो दिया गया है। आपको ध्यान होगा कुछ सालों पहले मलेशियन एयरलाइंस का एक विमान वो दुर्घटनाग्रस्त हो गया था और उसका जो है फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर वो काफी लंबे समय तक बरामद नहीं हुआ और आज तक भी उस मलेशियन एयरप्लेन के क्रैश के कारणों का पता नहीं चल सका है। तो ऐसे कंडीशंस में को निपटने के लिए एक सुझाव दिया गया है कि जो रियल टाइम डेटा है flight recorder से, वो ग्राउंड पे जो कंप्यूटर्स है, जो डेटा सेंटर बने और वहां पे रियल टाइम डेटा स्टोर हो, जिससे कि अगर मलेशियन एयरप्लेन जैसा क्रैश होता है जहां पे कि हम उसको ढूंढ नहीं पा रहे कई दिनों तक, उसके बावजूद भी जो ग्राउंड पे हमारा डेटा स्टोर होगा वहां को एनालिसिस करके हम ये आइडेंटिफाई कर सके कि एयरप्लेन के क्रैश का क्या कारण रहा।
और उस तक हम लोग जो भी उसकी कमियां रही उनको दूर कर सके। तो साथियों, ये पूरा flight recorder का जो फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर और कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर, इसके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी थी और हम आने वाले भविष्य में, आने वाले फ्यूचर में और भी सुधार और भी इनोवेशन हम देखेंगे। फिलहाल किसी भी एयरप्लेन के लिए flight recorder एक महत्वपूर्ण पार्ट है और जिससे कि Airplane crash में जो भी इसमें डेटा रहता है उसको एनालिसिस करके जो Airplane crash है उसके कारणों का पता चल सके और भविष्य में उनको दूर किया जा सके। साथियों, आज का लेसन यहीं समाप्त करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी, आप समझ गए होंगे कि क्या होता है flight recorder, क्या होता है ब्लैक बॉक्स, क्यों इसे कहते हैं ब्लैक बॉक्स और क्यों यह महत्वपूर्ण है किसी भी Airplane crash में। साथियों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसको और भी अन्य अपने साथियों के साथ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Thank you, जय हिंद, धन्यवाद।